थैंक्स वो इस कार में कहा है हलो सर बस यही पूछना था कि क्या यह नई रोल्स रोइस है यह गार तो मेरा सपना है हाँ नई वाली है असम से अगर ऐसी कार मेरे पास होती तो मज़ा आ जाता लेकिन मेरे पास तो खटा रहा है हाँ बहुत खुश खिस्मत है बात करने के लिए शुक्रिया एक बात कहूं हावी शायद तुमने ठेक का मेरी किसमत बुरी नहीं है यार सच में हमारे पास जो है हमें उसी में खुश रहना सीखना चाहिए उसका शुक्र बनाना चाहिए क्या हुआ कार खराब होगे क्या नहीं खराब तो नहीं हुए बस इस खटारा से पग्या कहा यह और कहा रोल्स रोइस कम सी कम तुम्हारे पास कार तो है मुझे तो बस लेनी पड़ती है मेरे पास ऐसी कार होती तो क्या बात होती अच्छे चलती हूँ बस के लिए देर हो रही है I hope तुम्हारा दिन अच्छा रहे वाँ, ऐसी कार भी नसीब वालों को मलती है रुको, नहीं, रुको, रुको आप क्या करूँ, फिर से मिस हो गई बस है, सब ठीक है न? हाँ, मेरी बस में सो गई और इसलिए बहुत गुस्दा आ रहा है तक काश मेरे पास एक कार होती मैं हाँ रोज 32 किलोमेटर साइकल चला कर घर जाता हूँ क्योंकि बस टिकेट के पैसे नहीं वाँ, 32 किलोमेटर? रोज इतनी साइकल चलाते हूँ हाँ, काश मैं भी आराम से बैठ कर घर जाता खैर कोई नहीं जो पास में उसी में खुश रख शाहिद बस में सफर करना इतना भी बुरा नहीं है अफो, इसने तो परिशान कर दिया है रोज रोज मैं इस साइकल पर घर नहीं जा सकता बेटा, तुम ठीक तो हो ना? हाँ, मेरे पास बस में जाना लाएक पैसे नहीं साइकल पर ठक जाता हूँ हाँ, पर ज़रा सोच कर देखो तुम्हारे पाउं तो चल रहे हैं इससे बड़ी बात क्या होगी? ओ, माफ कीजे आपकी हालत देख कर वाकर मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है कोई बात नहीं अब, जिन्दगी ने जो मुझे दिया है मैं उससे खुश हूँ भले ही मैं अपने बैरों पे खड़ी नहीं हो सकती एक बात बताएंगी मुझे आप इतनी खुश कैसा रहती है पहले मैं भी अपनी इसकमी की वज़े से बहुत दुखी रहती थी लेकिन फिर किसी को देख कर लगा कि शुक्र है कम से कम मेरे हाथ तो सलामत है आप इसलिए तो कहते है न जो भी पास में है उसी में खुश रहना चाहिए थैंक यू खुश रहो बेटा